दोस्तो सनिवार के दिन सरवार सिद्धियोग हैं इस दिन केवल पीपल के पत्ते पर एक मनोक कामना लिख करके इस मंत्र को बोल देते हैं तो निश्चित रूशे मनोक कामना पुर्य हो जाती हैं पीपल के अंदर लक्ष्मी नरण का वास होता है ब्रह्मा विश्नु मेश तरशक्तियों का वास भी पीपल के अंदर होता है इसलिए पेपल के पेड़ पर इस मनोक कामना के द्वारा उपाय किया जाए तो निश्चित रूशे आपकी मनोक कामना पुर्य हो जाएगी दोस्तों आपको करना यह है कि सनिवार के दिन शाह काल के समय पर आपको पीपल के पेड़ के पास में जाना है आप अपने साथ में एक लाल स्याई का पेन थोड़ा सा लाल कपड़ा के तुकड़ा और एक कलावा और एक आटे का दीपक बना के ले जाना है जिसमें गाय का गी हो सबसे पहले आप इन उपाय को समझ लीजिए एक आटे का दीपक लिया जिसमें आपने गोल बत्ती का दीपक लगाना है उसमें गाय का गीवर लेना है छोटा सा लाल कपड़ा लेना है जैसे रूमाल से चोथाई का टुकड़ा लेना है छोटा सा एक कलाबा और एक लाल पेन ये लेकर के पीपल के पेड़ के नीचे जाए सबसे पहले आपको आटे के दीपक जो ले गए हैं वो दीपक जला देना है फिर उसके बाद आपको एक वार हनवान चालिशा का पाठ करना है आपने हनवान चालिशा का पाठ कर लिया उसके बाद में आपको पीपल के पेड़ पर एक दंदी पकरनी हैं ध्यान रखें पत्ता तोड़ना नहीं हैं दंदी में लगे हुए पत्ते पर ही अपनी मनोकावना लिख देनी हैं लाल पेन से इसके बाद कलावा लेकर के साथ बार उस दंदी पर जिस पर पत्ता लगा हुआ है साथ बार कलावा लपेड दें कलावा को और पत्ते को आपने जैसे लपेड दिया उसके साथ में फिर वहीं पर खड़े हो करके साथ बार कलावा अपने हाथ में बानना है अपने हाथ में भी बादने के बाद में फिर पीपल के नीचे ही आपको एक माला यह ग्यारे बार इस मंत्र को बोलना है ध्यान दे मंत्र को ओम हरीम वट श्वाहा क्या मंत्र है ओम हरीम वट श्वाहा ऐसा करके फिर आपको पीपल के पेड़ के नीचे से एक चुटकी मित्ती लेनी हैं और जो लाल कपड़ा आप लेकर की गए हैं उस लाल कपड़े पर उच्छुटकी मित्ती रखकर की उसमें गांट लगा लें और उस लाल कपड़े को लेकर की आजाएं और लाकर के लाल कप्ड़े को अगर धन में बरकत नहीं होती, तो तिजूरी में रख दें, नौकरी में या ब्यापार में रुकाबत हैं, तो ब्यापार इसल के लिए ब्यापार में रख दें, नौकरी के लिए अपनी जेम में रख कर के जाएं, आपका प्रित्ते कार होने ल अपने पास लखते समय ओम पिपले स्वर महादेव का ध्यान करना है दोस्तों इस उपाय को करने से लाखों लोगों ने फायदा उठाया है वीडियो को ज़़ा शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें